Hello everyone, today we are doing exercise number 4.4 आज हम लोग exercise 4.4 करेंगे and the first question is find the SCF of the following by prime factorization method prime factorization method मतलब आपको पहले क्या करना होगा numbers को prime numbers के form में convert करना होगा then आप उसका SCF निकालोगा ठीक है अब हम लोग कैसे करेंगे for example the first one is 56 and 98 56 and 98 का पहले हम लोग क्या करेंगे LCM लेंगे LCM लेना मतलब कि उनको उनके prime factors के form में छोटे से छोटे form में convert करेंगे और उसके बाद हम लोग उसका SCF बताऊंगी मैं कैसे निकालोगा ठीक है तो first of all there is two numbers first 56 and second is 98 so first we do 56 LCM पहले हम लोग क्या करेंगे 56 का LCM करेंगे so अगर आप देखो तो 56 का LCM first number आप मैंने बोला है कि starting up 2 से करोगे तो आपने 2 से किया last में even है that means 2 से आपका cut हो जाएगा तो 2 2s are 4 यहां 5 है तो 1 left और 1 6 16 हो गया 2 8s are 16 so fully cut हो गया next 2 1s are 2 और 2 4s are 8 2 4s are 8 next 2 7s are 14 7 1s are 7 तो 56 आपका इतने times में cut जाएगा next 98 98 अगर आप देखोगे तो पहले last में 8 है that means even number वो 2 से cut हो जाएगा तो 2 4s are 8 और क्योंकि यहां 9 है तो 1 left 1 8 18 2 9s are 18 okay so 49 then 7 7s are 49 आपको पता है कि prime numbers क्योंकि यह 3 से भी नहीं cut होगा अगर आप देखोगे divisibility rule से देखो तो 2 से नहीं होगा 2 से नहीं होगा 4 से भी नहीं होगा 4 के लिए भी last के 2 digits at least last वाला तो even होना ही चाहिए और 2 digits at least आपकी cut होनी चाहिए 4 से यह cut ही नहीं होगा 4 के टेबल में नहीं हाता तो यह 4 की divisibility भी नहीं follow करेगा 5 की भी नहीं करेगा 5 और 0 होता है 6 की भी नहीं करेगा क्योंकि 6 में 2 और 3 दोनों से divisible होना चाहिए तो 2 से भी नहीं है और 2 से भी divisible नहीं है और 3 से भी नहीं है तो 7 होता है तो 7 7s of 49 अब देखोगे तो आप 7 से ही cuts कर सकते हो 7 7s of 49 and 7 1s of 7 अब हम लोग क्या करेंगे जो भी हम लोग की divisibility है हम लोग as such लिख देंगे कितना कितना आया अब हम लोग को क्या निकालना है SCF और आपको पता है कि SCF क्या होता है product of common prime factor जो भी आपके factors prime factors दोनों के मिले हैं उन दोनों का common product मतलब कि आपको जो common मिल रहा है दोनों में आप देखो common के यहाँ भी 2 है यहाँ भी 2 है इसके बाए 2 कहीं और repeat नहीं हुआ है 2,2 वन टाइम एक बर repeat हुआ है और 7,7 भी वन टाइम ही repeat हुआ है अगर यहाँ 2 नीचे भी और लिखा होता है तो फिर आप common कर देते है कि फिर से common है तो common हम लोगो जो भी मिल रहा है वो क्या मिल रहा है 2 and 7 तो 1 टाइम 2 and 1 टाइम 7 तो 2 into 7 तो हमारा यह हो गया हमारा answer ठीक SCF मतलब आप समझ लो कि SCF क्या है कि कोई भी दो numbers उनका prime numbers या उनका LCM हम लोग निकालेंगे उसके बाद हम लोग देखेंगे कि उन दोनो numbers या उन दोनो digits के जो numbers आए हुए है वो उसमें कौन-कौन से digits common है ठीक है उस number में कौन-कौन से digits common है और जो भी common हो भी उसको हम जब सरकल कर लेंगे और उसी numbers को हम लोग सिर्फ लिखेंगे और rest को छोड़ देंगे ठीक तो ऐसे निकालते हैं हम लोग SCF तो यह तो हमारा first complete हुआ next moving forward on second second is 60 and 225 same process we just do the same process that is first we just take the LCM LC हम लेंगे 60 का और 225 का तो 2, 3s are 6 and 0 common carry हो जाएगा 2, 2s are 4 sorry 2, 1s are 2 and 3 है तो 1 left 1, 0, 10 2, 5s are 10 3, 5s are 15 5, 1s are 5 next 3 आप देखो के तो 3 से cut होगा 3, 7s are 21 and आप देखो 22 है तो 1 यहां left हुआ 1, 5, 15 1 और 5 मिला के हो जाएगा 15 तो 3, 5s are 15 next 3, 2s are 6 1 left 15 3, 5s are 15 5, 5s are 25 and 5, 1s are 5 तो यहां भी आपने क्यों 5 कहा पहली चीज़ यहां 2 से नहीं होगा 3 का करके देख रहा है 3 से डिवाइड हो जा रहा है और यहां 25 इसलिए क्योंकि last में गर 5 है तो यह 2 से नहीं हो रहा है 3 से भी नहीं होगा और 4 से की divisibility भी नहीं follow करेगा तो 5 की ही करेगा क्योंकि last में 5 और 0 है तो 5 और 0 वाला 5 से divide होता ही होता है तो यह हो गया आपका next हम लोग ने क्या किया इन लोग के जो भी cut करके जो prime numbers हा है उनको 60 के prime numbers को ऐसे लिख दिया और 225 के prime numbers को उसके नीचे लिखा उसके बाद हमने देखा कौन-कौन से digits common है तो आप देखो कि 2 ही नहीं नीचे 225 में कोई भी 2 नहीं है और 3 सिर्फ 1 टाइमस है दोनों में common और 5 1 टाइमस है तो 5 3 अगर हम लोग देखेंगे तो उनका क्या है प्रोडेक्ट ओफ कॉमन प्राइम फैक्टर से 3 5 जा 15 तो इस यूर आंसर अव दिस कोशन नाव मुविंग फोरवड ओन नेक्स ओके नेक्स वन थर्ड वन इस अगर हम लोग जो प्राइम फैक्ट ट्राइशन करेंगे वह किस चीज का करेंगे 4 16 5 72 तो अगर हम लोग 4 16 का पहले लसी हम लेंगे लास्ट में इवेन नमबर यह दाट मींस 2 से कट होगा 2 2 जा 4 एंड क्योंकि हाँ 16 साथ में लेना पढ़ा है तो 0 पहले हम लोग उतारते हैं क्योंकि कोई भी डिजिट हम लोग साथ में पहले उतारने से पहले 0 लिखते हैं आप डिवाइट करके अलग से देख लेना आपको समझ में आजागा देन यू राइट 0 देन 1 6 16 और 2 8 जा 16 और 1 2 12 2 6 12 2 1 2 2 3 6 और 13 आपको पता है किसी के भी टेबल में नहीं आता तो 13 1 3 13 13 जा प्राइम नंबर तो वो आज सची रहगा नेक्स 5 72 तो 2 लास्ट में है तो दाट मेंस 2 से कट होगा 2 2 2 2 जा 4 1 5 1 7 17 2 8 जा 16 1 2 12 2 6 12 जैन अगेन इवन नंबर एट मेंस 2 से कट होगा 2 1s 2 2 4s 8 2 3 2 3s 6 जैन आपको पता है कि अगर आप इसका पूरा करके देखोगे आपका ये 2 से नहीं होगा आप सिंपल सी चीज समझ लो कि इवन नंबर न को होगा तो वो 2 से 4 से 8 से last में कट हो जाएगा तो ये तीनों से नहीं कट हो रहा हूँ 3 से नहीं कट होगा क्योंकि अगर आप काउंटिंग करोगे प्लस करना है सब डिजिट्स को तो 4 1 5 and 3 8 8 ना 3 के टेबल में आता है ना 9 के टेबल में आता है तो ये किसी से भी नहीं है आप उसके बाद 11 जोगे तो आप 11 से देखोगे तो 11 वंजा 11 एन लेफ्ट हुआ 3 3 3 33 तो 11 3 33 13 वंजा 13 यह आपका इस तरह कट होगा आप अलग से भी कटके डिवाइड करके देख सकते हो आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम है आप अलग से करके देख लो ठीक है नेक्स हम लोग क्या करेंगे कि फिर से वैसे ही 4 16 का जितने टाइम्स में यह जितने टाइम्स यह आपका डिवाइड हुआ है जितने टाइम्स में कट हुआ है तो 2 2 2 2 2 2 and into 13 5 times 2 into 13 and 5 72 जो है वह वह 2 2 11 and 13 अब कॉमन क्या है एक तो पहला 2 पहला 2 मिल रहा है next 2 next 2 मिल रहा है then 13 13 मिल रहा है तो आपका क्या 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 करोगे SCF of 416 and 572 is the product of the common prime factor तो इन दोनों का common prime factors यह है ठीक है तो आप लिख सकते हो 2 2 into 2 into 13 दो बार 2 2 है and then 13 है तो 2 into 2 into 13 इसको हम लोग exponential form या power के form में भी लिख सकते है तो 2 कितने times लिखा जा रहा है 2 times that means 2 की power 2 into 13 और 2 2s है क्या होता है 2 2s है 4 4 into 13 that is equal to गर आप लिखे तो 52 that is your answer so this one this three three of this exercise you just do in the work there are I think nine question in this and we just solve it in upcoming days and thank you strengths